आखिरकार दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को बड़ी राहत मिली है। अदालत ने दोपहर दो बजे एक लाइन में फैसला सुनाया। समय कम है अपने आप को प्रूफ करने के लिए अरविंद केजरीवाल को चुनाव प्रचार के लिए उन्हें राहत मिली है, लेकिन ये राहत क्या कारगर साबित होगी ये महत्वपूर्ण है। भारत एट नाइन देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। आखिरकार दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को बड़ी राहत मिली है। ऐसा लग रहा था कि मानो अरविंद केजरीवाल के बिना ही पूरा लोकसभा चुनाव खत्म हो जाएगा, लेकिन तीन चरण के बाद अब चार चरण के लिए अरविंद केजरीवाल के पास मौका है। सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार यानी कि दस तारीख को एक जून तक के लिए अंतरिम जमानत उन्हें दे दी है। उन्हें दो जून को हर हाल में सरेंडर करने को कहा गया है। केजरीवाल दिल्ली शराब नीति मामले में चालीस दिन से तिहाड़ जेल में बंद हैं। अदालत ने दोपहर दो बजे एक लाइन में फैसला सुनाया। आज शाम तक वो जेल से बाहर भी आ गए। हालांकि उनके वकील ने चार जून तक की रिहाई का अनुरोध किया था, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया। कोर्ट ने कहा कि चुनावी प्रक्रिया एक जून को खत्म हो जाएगी, अंतरिम जमानत का आधार क्या है? कोर्ट ने कहा बाईस दिन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जस्टिस संजीव खन्ना ने कहा अगस्त दो हज़ार बाईस में ई डी ने केस दर्ज किया, उन्हें मार्च दो हज़ार चौबीस में गिरफ्तार किया गया। डेढ़ साल तक वो कहाँ थे? गिरफ्तारी बाद में या पहले हो सकती थी। बाईस दिन इधर या उधर से कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। ई डी के अंतरिम जमानत के विरोध में दो दलीलें भी पड़ी। ई डी का कहना था कि चुनाव प्रचार जमानत का आधार नहीं हो सकता, क्योंकि ये कोई मौलिक या कानूनी अधिकार नहीं हो सकता। ई डी ने यह भी कहा था कि जमानत देने से गलत मिसाल कायम रहेगी। रिहाई कब तक हो सकती है? रिपोर्ट्स के मुताबिक केजरीवाल की रिहाई आज शाम तक हो चुकी है। उन्हें एक जमानत राशि के साथ पचास हजार रुपए का जमानत बॉन्ड भरना होगा। तिहाड़ जेल से रिहाई के लिए इतनी रकम का मुचलका देना है। ट्रायल कोर्ट जाने की आखिर अब जरूरत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने आगे कहा कि गिरफ्तारी के खिलाफ केजरीवाल की याचिका पर बहस अगले सप्ताह भी जारी रहेगी। बीस मई से शुरू होने वाली गर्मी की छुट्टियों से पहले याचिका पर फैसला सुनाने का प्रयास भी होगा। जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की बेंच ने कहा कि केजरीवाल की अंतरिम जमानत की शर्तें आप नेता संजय सिंह की जमानत पर लगाई गई शर्तों के समान ही है। संजय सिंह को एक अप्रैल को इसी मामले में जमानत दी गई थी। कोर्ट ने संजय सिंह की जमानत के लिए तीन शर्तें रखी थी। वो जेल से बाहर जाकर आबकारी नीति केस से जुड़ी कोई बयानबाजी नहीं करेंगे, अपना पासपोर्ट सरेंडर करेंगे, दिल्ली से बाहर जाने पर जांच एजेंसियों को बताएंगे और अपनी लाइव लोकेशन शेयर करेंगे। ई डी की सप्लीमेंट्री चार्जशीट में के कविता का नाम। प्रवर्तन निदेशालय ने शुक्रवार को सप्लीमेंट्री चार्जशीट फाइल की है। इसके विजुअल भी सामने आए हैं। ई डी की तरफ से फाइल की गई है इस पूरक चार्जशीट में तेलंगाना के पूर्व सी एम के चंद्रशेखर राव की बेटी की कविता समेत कई लोगों के नाम हैं। इस मामले में सातवीं चार्जशीट है और अरविंद केजरीवाल का नाम भी इसमें सामने आ रहा है। अब तक अठारह लोगों के नाम सामने आ चुके हैं। केजरीवाल के वकील रिलीज ऑर्डर लेकर तिहाड़ पहुंचे थे। केजरीवाल के वकील रिलीज ऑर्डर लेकर तिहाड़ पहुंच गए। आपने पूरी तैयारी कर रखी थी, जैसे आपको पता था कि आज बड़ा फैसला आने वाला है।
गोपाल राय ने सभी कार्यकर्ताओं को तिहाड़ जेल के बाहर इकट्ठा होने के लिए कहा था। ये पूरी प्रक्रिया मैं आपको बता रही हूँ कि आज पूरा दिन केजरीवाल की रिहाई को लेकर क्या उठा पटक रही है। अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल ने शुक्रवार को अपने पति को अंतरिम जमानत देने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लोकतंत्र की जीत बताया। कहा कि ये राहत लाखों लोगों की प्रार्थनाओं और आशीर्वाद का परिणाम है। आप नेता और मंत्री आतिशी ने कहा कि सच्चाई की जीत है। मैं संविधान और लोकतंत्र को बचाने के लिए आगे आने के लिए सुप्रीम कोर्ट के धन्यवाद देती हूँ। अरविंद केजरीवाल तिहाड़ जेल से बाहर आ चुके हैं और यकीन है कि वो दिल्ली और देश के लोगों को संबोधित भी कर सकते हैं। आप नेता सौरभ भारद्वाज ने कहा कि चालीस दिन में अंतरिम जमानत मिलना किसी चमत्कार से भी ज्यादा है। सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से ईश्वर का संकेत है कि भारत में जो कुछ भी हो रहा है उसमें बदलाव की जरूरत है। arvindkejriwal पर भगवान बजरंगबली का आशीर्वाद है और आज वो जेल से बाहर आ गए। मुझे लगता है कि ये कोई सामान्य बात नहीं है, वो एक बड़े उद्देश्य के लिए जेल से बाहर आ रहे हैं। आपको बता दें कि सात मई से पहले सुप्रीम कोर्ट में चार बार सुनवाई हुई। तीन मई को सुनवाई दो घंटे चली थी। इस लंबी बहस के बाद बेंच ने कहा था कि मेन केस यानी जिसमें केजरीवाल ने अपनी गिरफ्तारी और रिमांड को चुनौती दी है, इसमें समय लग सकता है। लोकसभा चुनाव को देखते हुए केजरीवाल की अंतरिम जमानत पर विचार किया जा सकता है ताकि वो कैंपेन में हिस्सा ले सके। तीस अप्रैल की सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने गिरफ्तारी की टाइमिंग पर सवाल उठाए थे। ई डी से पूछा था कि चुनाव के पहले ऐसा क्यों किया। उनतीस अप्रैल की सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने केजरीवाल से ई डी के नोटिस पर सवाल पूछे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपको ई डी ने जो नोटिस भेजे हैं आपने उन्हें नजरअंदाज क्यों किया है। आप गिरफ्तारी और रिमांड के खिलाफ यहां आए हैं, आपने जमानत के लिए ट्रायल कोर्ट क्यों नहीं गए। केजरीवाल के वकील सिंघवी ने कहा था कि गिरफ्तारी अवैध है, इसलिए ये फैसला लिया। पंद्रह अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट ने ई डी को नोटिस देकर गिरफ्तारी पर जवाब मांगा था। सुनवाई के दौरान हलफनामे में ई डी ने कहा कि कई बार समन भेजे जाने के बावजूद उन्होंने एजेंसी के साथ सहयोग नहीं किया। ई डी ने यह भी कहा कि केजरीवाल को किसी दुर्भावना या दूसरे कारणों से गिरफ्तार नहीं किया गया, उनकी गिरफ्तारी जांच का हिस्सा है। केजरीवाल इक्कीस मार्च को अरेस्ट हुए थे, तब से जेल में है। ई डी ने शराब नीति केस में केजरीवाल को इक्कीस मार्च को अरेस्ट किया था। ई डी ने बाईस मार्च को उन्हें राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया। कोर्ट ने दिल्ली सी एम को अट्ठाईस मार्च तक के लिए ई डी रिमांड पर भेजा, जो बाद में एक अप्रैल तक बढ़ाई गई। कोर्ट ने एक अप्रैल को उन्हें पंद्रह अप्रैल तक न्यायिक हिरासत में तिहाड़ जेल भेज दिया था, तब वो जेल में है। शराब नीति केस में केजरीवाल को इस साल सत्ताईस फरवरी, अट्ठाईस छब्बीस फरवरी, बाईस फरवरी, दो फरवरी, सत्रह जनवरी, तीन जनवरी दो हज़ार तेईस में इक्कीस दिसंबर, दो नवंबर को समन भेजा गया था। हालांकि वो एक बार भी पूछताछ के लिए नहीं आए। निचली अदालत और हाईकोर्ट से राहत नहीं मिलने पर केजरीवाल सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे और आखिरकार सुप्रीम कोर्ट से उन्हें बड़ी राहत मिल गई है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण ये है कि दो जून को उन्हें सरेंडर करना होगा और ये जो समय है अरविंद केजरीवाल के पास, ये दिल्ली की जनता को कैसे भुनाते हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि समय कम है अपने आप को प्रूफ करने के लिए। अरविंद केजरीवाल को चुनाव प्रचार के लिए उन्हें राहत मिली है, लेकिन ये राहत क्या कारगर साबित होगी ये महत्वपूर्ण है। एट नाइन में आज के लिए इतना ही। कल फिर लौटेंगे, किसी और मुद्दे पर बात करेंगे। धन्यवाद।